इस वक्त तेल अवीव टू तेहरान हलचल तेज है। iran तैयारी करके बैठा है कि इसराइल पलटवार करे तो करारा जवाब देंगे। इधर इसराइल lebanon की राजधानी बेरूत को मलबे के ढेर में तब्दील कर रहा है। ताजा हमले में 22 लोगों की मौत हो चुकी है।
पूरब का पेरिस राख के ढेर में तब्दील हो गया है। ऐतिहासिक शहर बेरूत अब एक शरणार्थी शिविर में बदल चुका है। बेरूत गाजा की तरह मलबों का शहर बन गया है। इसराइल के ताजा हमले में 22 लोगों की मौत हुई है। अब हालात और खतरनाक हो गए हैं क्योंकि इजरायली हवाई हमले दक्षिण lebanon से राजधानी बेरूत तक पहुंच गए हैं। दक्षिण बेरूत पर जारी हमले अब बेरूत शहर के केंद्र में भी हो रहे हैं।
lebanon के शहर बेरूत पहुंचा हूं और मुझे इर्द गिर्द दिख रहा है कि काफी धुआं है।
देखिए धुआं कितना है, काफी सारा धुआं इर्द गिर्द है। ऐसा ही लग रहा है कि कहीं पे मिसाइल या रॉकेट गिरा है, उसी का धुआं मुझे यहाँ से साफ दिखाई दे रहा है।
दक्षिणी lebanon के शिया बहुल इलाकों से hezbollah के समर्थक और आम नागरिक अपनी जान बचाने के लिए उत्तर की ओर भाग रहे हैं और बेरूत शहर में शरण ले रहे हैं। हालात इतने बदतर हो चुके हैं कि लोग ठिकाने की तलाश में समुद्र किनारे रहने को मजबूर हो गए हैं। इसराइल ने hezbollah के जिन कमांडरों को ढेर किया है उनका नाम अहमद मुस्तफ़ा और मोहम्मद अली हमदान बताया जा रहा है। हमदान hezbollah के एंटी टैंक का कमांडर था। इसराइल ने lebanon में मिसाइल हमलों से बेरूत के दहीह में hezbollah के कई हथियार डिपो भी तबाह कर दिए हैं।
6 अक्टूबर 2024 की रात में lebanon के अंदर इसराइल की तीसरी डिवीजन भी घुस चुकी है। दो डिवीजन पहले ही घुस चुके थे और इस वक्त lebanon में हजारों इसराइली सैनिक मौजूद हैं। इसराइल की 36वीं और 28वीं डिवीजन भी lebanon में इस वक्त ऑपरेशंस अंजाम दे रही है।
गैलीली रीजनल डिवीजन ही lebanon सीमा की सुरक्षा करती आई है। इस बीच इजरायली मिलिट्री ने और सैनिकों को lebanon के अंदर ग्राउंड ऑपरेशन के लिए उतारा है। इजरायली हमलों में बचौरा के पड़ोस में दो घनी आबादी वाले नवीरी और बास्ता को निशाना बनाया गया। हमले से पहले इजरायली सेना ने कोई चेतावनी नहीं जारी की थी, न ही इजरायली सेना ने हमले पर अब तक कोई प्रतिक्रिया दी है। ये तीसरी बार है जब इसराइल ने दक्षिणी उपनगर दाहिया के बाहर हवाई हमला किया है।
لحد هلا نحن الرقم النهائي بعد ما شلناه، لانه في جهات شالت قبل ما نوصل نحن وفي المدنيين شالوا، فبعتقد نحن بين 13 ل 15 شهيد جلهم من النساء والاطفال والنازحين اللي جايين على مكان امن اللي هو.
lebanon के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि हमले में 22 लोगों की मौत हो गई, जबकि 177 घायल हो गए हैं। टाइम्स ऑफ इजराइल के मुताबिक हमले में hezbollah के सीनियर सदस्य कोऑर्डिनेशन यूनिट के चीफ वाकिफ साफा को टारगेट किया गया था। हालांकि हमलों के बीच वो भागने में कामयाब रहा। ये सेंट्रल बेरूत में इसराइल की अब तक की सबसे बड़ी एयर स्ट्राइक रही है। इस हमले से कुछ घंटे पहले दक्षिणी lebanon में इजरायली टैंकों ने यूएन की एक इमारत पर अटैक किया। इस हमले में यूएन पीस कीपिंग फोर्स यानी यूनिफिल के दो सदस्य घायल हो गए। ये दोनों इंडोनेशिया के नागरिक हैं। यूनिफिल शांति रक्षक मिशन 1978 में बना था। ये इस इलाके में पड़ोसी देशों के बीच दुश्मनी रोकने और दक्षिणी lebanon के लोगों को मानवीय सहायता पहुंचाने के लिए गठित किया गया था। lebanon में इस वक्त यूनिफिल के 10,000 शांति रक्षक सैनिक हैं। इनमें 50 देशों का योगदान है। इसके अलावा इसके 800 सिविलियन स्टाफ हैं। यूनिफिल दक्षिण lebanon में दो कथित ब्लू लाइन के बीच काम कर रही है। यूएन पीस मिशन की टीम पर हमले के बाद इटली, फ्रांस और इंडोनेशिया जैसे कई देशों ने इसराइल से जवाब मांगा है। hezbollah ने कहा कि उसने नकोरा में भी जमीन पर मौजूद इजरायली सैनिकों पर रॉकेट दागे और इस इलाके में आ रहे एक टैंक को गाइडेड मिसाइल से नष्ट कर दिया। इससे पहले lebanon के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा था कि पूर्वी lebanon के करके गांव पर इजरायली हमले में 4 लोग मारे गए और 17 लोग घायल हो गए।
इसराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू एकदम क्लियर हैं कि hezbollah के अंतिम आतंकी के खात्मे तक ये लड़ाई जारी रहेगी। इस बीच इसराइल ने अपनी सुरक्षा को और चौकस किया है। हालांकि lebanon की तरफ से hezbollah सीमा पर इजरायली गांवों में लगातार रॉकेट दाग रहा है, लेकिन इससे अब तक किसी भी इजरायली नागरिक के मारे जाने की कोई खबर नहीं है।
Israel के अंधाधुंध हमलों के बीच Hezbollah ने इसराइल के हाइफा की खाड़ी को निशाना बनाया है। ताबड़तोड़ करीब 100 रॉकेट दागे हैं। कुछ को इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम ने रोक लिया, लेकिन कुछ गिरे, जिससे 2 लोगों की मौत हो गई जबकि 8 जख्मी हो गए। किरियत शमोना में 20 रॉकेट गिरे, मौत भी यही हुई है। ऐसा लग रहा है कि इसराइल की सबसे कमजोर नस साबित हो रहा है हाइफा का इलाका। Hezbollah, हूथी, iran सबके निशाने पर हाइफा ही है। यरूशलेम और तेल अवीव के बाद इसराइल का तीसरा सबसे बड़ा शहर है हाइफा। 2022 के मुताबिक यहां करीब 3 लाख लोग रहते हैं। यहां पर सबसे ज्यादा बहाई समुदाय के लोग रहते हैं। माउंट कार्मेल के पठारी ढलानों पर बसे इस शहर का इतिहास 3000 साल पुराना है। 1948 की फिलिस्तीन जंग में जब हाइफा में युद्ध हुआ तो यहाँ के अरब आबादी शहर छोड़कर भाग गई थी। इसके बाद यह शहर इसराइल का हिस्सा बन गया। हाइफा एक बंदरगाह शहर है। इसराइल का हमला घातक और पिन पॉइंट एक्यूरेट होता है, जिससे हुई तबाही की तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर हैं। अब सवाल है कि इजरायली हमलों के बीच मध्य पूर्व में युद्ध छिड़ने का खतरा कितना बड़ा है। असल में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन इस वक्त तुर्कमेनिस्तान में हैं। कहने के लिए तो पुतिन 18वीं सदी के कवि की 300वीं जयंती के कार्यक्रम में शामिल होने आए हैं, लेकिन इस बीच रूस के राष्ट्रपति iran के राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियन से भी मिल रहे हैं। 2022 में रूस के यूक्रेन पर आक्रमण के बाद उसके iran के साथ संबंध गहरे हुए हैं। iran ने यूक्रेन के खिलाफ युद्ध में लगातार रूस की मदद की है। 2022 के अंत में iran ने सैकड़ों ड्रोन रूस भेजे, साथ ही ड्रोन चलाने की ट्रेनिंग के लिए रूसी सेना को ट्रेनिंग भी दी, जिससे रूस की यूक्रेन के मोर्चे पर बहुत मदद हुई। lebanon के खिलाफ इसराइल के हमलों के बीच नेतन्याहू की नजर iran से बदले पर है और iran टारगेट बनता है तो जाहिर है पलटवार करेगा और फिर तीसरे विश्व युद्ध के प्रारंभ से इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि रूस, अमेरिका, चीन सबके लिए ये बदले का वक्त होगा।
जंग के बीच lebanon की सरकार के तेवर भले ही नरम पड़ते दिख रहे हों, लेकिन lebanon में मौजूद Hezbollah ने इसराइल के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ iran ने इसराइल पर हमला कर जंग की चिंगारी को और भड़का दिया है। आखिर ये जंग कहां तक जाएगी?
हेडक्वार्टर में 60 फीट नीचे मौजूद नसरल्लाह का मारा जाना lebanon के साथ साथ iran तक को हैरान कर गया। दावों के मुताबिक नसरल्लाह की मौत के बाद से ही iran के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने IRGC की खुफिया यूनिट को जांच में लगा दिया था।
दावा किया जा रहा है कि iran से मिली जानकारी के आधार पर जो दावे किए जा रहे हैं वो हैरान करने वाले हैं। आखिर iran की सबसे ताकतवर इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड्स यानी IRGC का मिलिट्री चीफ मोसाद का एजेंट कैसे बन गया और इसका शक कैसे हुआ? हम आपको बता दें कि 67 साल के brigadier general Ismail Qaani general Qasem Soleimani की हत्या के बाद iran में सबसे ताकतवर सैन्य व्यक्ति हैं। यहां तक iran के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल कानी पर आंख मूंदकर भरोसा करते हैं। तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल कानी खामनेई की कितने करीबी हैं, लेकिन Hezbollah चीफ हसन नसरल्लाह की मौत के बाद पूरा खूनी खेल सामने आ गया है। मिडिल ईस्ट यानी MEE ने सूत्रों के हवाले से एक रिपोर्ट में कहा कि ईरानी रिवोल्यूशनरी गार्ड के विशिष्ट कुद्स फोर्स के चीफ इस्माइल कानी को हाउस अरेस्ट कर लिया गया है। दावा किया जा रहा है कि नसरल्लाह की पूरी जानकारी और लोकेशन इसराइल को ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल कानी ने ही दी है। ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल कानी को Hezbollah चीफ की मौत के बाद से पब्लिक में नहीं देखा गया। 27 सितंबर को इसराइल ने बेरूत में एक एयर स्ट्राइक में नसरल्लाह को ढेर कर दिया था। iran को पूरा शक है कि ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल खानी ही वो गद्दार है जिसने न सिर्फ Hezbollah चीफ नसरल्लाह को मरवाया, ईरानी कमांडरों की ओर से ही इसराइल को जानकारी देने का संदेह तब और बढ़ा जब हसन नसरल्लाह के उत्तराधिकारी हाशिम सैफुद्दीन को 4 अक्टूबर को इसराइल ने एक बंकर में मिसाइल से मार डाला। Hezbollah के दो चीफ की मौत के बाद ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल खानी और टीम का हाथ बताया जा रहा है।
התקפות שהאיראנים תקפו אותנו לפני זמן קצר. ההתקפות האלה היו אגרסיביות, אבל ההתקפות האלה נכשלו כי הן לא היו התקפות מדויקות. חיל האוויר לא נפגע, כל המסלולים פועלים.
और यहां रुक रहे एक छोटे।